तो साथियों, एक बार फिर हमारे practice set TGT PGT कला भाग तीन में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए दोस्तों हल करते हैं। तो पहला प्रश्न दिया गया है, प्रागैतिहासिक चित्रों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर असत्य पूछा जा रहा है। तो प्रागैतिहासिक चित्रों में दमकता लाल, चमकता चमकीला नीला एवं प्रफुल्ल हरा रंग भरा गया, यह कथन बिल्कुल असत्य है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, प्रागैतिहासिक चित्र क्या हैं? तो प्रागैतिहासिक चित्र गुहा चित्र हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है, यानी प्रागैतिहासिक चित्र वे गुफाओं में बनाए गए थे, गुफा को ही गुहा कहा जाता है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रों के प्रमुख केंद्र कहाँ पर स्थित हैं? यानी यूरोपीय जो पाश्चात्य कला के केंद्र हैं वे कहाँ पर स्थित हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है। उत्तरी स्पेन एवं दक्षिणी फ्रांस में यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रों चित्रों के प्रमुख केंद्र स्थित हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, महारानी नेफेरतिति का संबंध निम्न में से किस काल से है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सी नहीं सॉरी, इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा, यानी मिडल किंगडम, मिडल किंगडम जो है महारानी नेफेरतिति का संबंध है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक नगर हड़प्पा संस्कृति का नहीं था? यहाँ पर पूछ रहा है नहीं था, इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है, यानी गिरनार हड़प्पा संस्कृति का जो है स्थल नहीं था। वहीं लोथल, बनवाली, कालीबंगा ये तीनों हड़प्पाई स्थल थे। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, मोहनजोदड़ो अवधि की नर्तकी की मूर्ति का माध्यम क्या था, यानी किस चीज़ की बनी थी? इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है, यानी मोहनजोदड़ो अवधि की नर्तकी की मूर्ति कांसे की बनी हुई थी। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, सैंधव सभ्यता में प्राप्त पूर्ण परिपक्व प्रमाणिक कितने स्थलों को नगरों की संज्ञा दी जा सकती है? इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है, यानी सैंधव सभ्यता में प्राप्त पूर्ण परिपक्व प्रमाणित दो स्थल हैं जिनको नगरों की संज्ञा दी जा सकती है। चलिए अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी में प्राप्त मोहरें बनी थी किस चीज़ की बनी हुई थी? जो सिंधु घाटी में मोहरें मिली हैं वो मिट्टी की बनी हुई थी, इस नम इसलिए ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल राइट है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया गया, हड़प्पा सभ्यता इनमें से किसके लिए प्रसिद्ध है? इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा, क्योंकि हड़प्पा सभ्यता ईंटों के उपयोग के लिए प्रसिद्ध है। चलिए अगला प्रश्न है, नवपाषाण युग में मानव कहाँ रहता था? तो इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है, क्योंकि नवपाषाण युग में मानव बस्तियों में रहने लगा था। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, मानव मुख के साथ पंख धारण किए सांड किस कला में पाया गया है? इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है, यानी असीरिया। मानव मुख के साथ पंख धारण किए सांड असीरिया कला में पाया गया है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। बादामी गुफा मंदिर किस राज्य में स्थित है? इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है, बादामी गुफा मंदिर कर्नाटक राज्य में स्थित है। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, बादामी गुफा की बादामी की गुफाएं किस शैली का प्रतिनिधित्व करती हैं? इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है, यानी बादामी की गुफाएं चालुक्य शैली का प्रतिनिधित्व करती हैं। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, इतिहास में सिकंदर के समय की कला को किस नाम से जाना जाता है? इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है, यानी इतिहास में सिकंदर के समय की कला को हेलेनिस्टिक कला के नाम से जाना जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न दिया गया है, अल्टामीरा गुफा कहाँ स्थित है? इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट है, यानी अल्टामीरा गुफा स्पेन में स्थित है। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, स्पेन की किस गुफा में अंगुलियों से बनाई गई रेखाएं हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है, स्पेन की अल्टामीरा गुफा में अंगुलियों से बनाई गई रेखाएं हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं।
सबसे पुरानी ज्ञात कलाकृति है, इसका ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए राइट है, क्योंकि भीमबेटका पेट्रोग्लिफ्स सबसे पुरानी ज्ञात कलाकृति है। चलिए अगला क्वेश्चन है, भीमबेटका के गुहा चित्रों में सबसे अधिक कौन सा रंग प्रयोग में किया गया या प्रयोग किया गया, प्रयोग में लाया गया? इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है, यानी लाल रंग भीमबेटका के गुहा चित्रों में सबसे अधिक प्रयोग में लाया गया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, प्रागैतिहासिक चित्र उत्तर प्रदेश में कहाँ है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है, यानी प्रागैतिहासिक चित्र उत्तर प्रदेश में लखनिया में है। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, जो कि आज की सीरीज का अंतिम प्रश्न है। मिर्जापुर क्षेत्र की किन पहाड़ियों पर भारतीय गुफा चित्र बने हुए हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। कैमूर की पहाड़ियों पर मिर्जापुर क्षेत्र की जो है भारतीय गुफा चित्र बने हुए हैं। चलिए दोस्तों, आज का ये सेशन यहीं पर समाप्त होता है। अगला सेशन जस्ट हम लेके उपस्थित होंगे। जिस साथी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक अवश्य कर दे। तो दोस्तों आप सभी कमेंट करना, हम इसके बाद जो है टॉपिक वाइज इसी के प्रश्नोत्तर लाने वाले हैं। यदि ये सेशन आप सभी को अच्छा लगे कमेंट करके अवश्य लिखना। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।